Hello students, welcome to my youtubechannel Shz classes। तो आज हम क्लास ट्वेल्थ की जो यूनिट है 11 alcoholphenolandethers, उसका क्वेश्चन 9 देखेंगे। इससे पहले हम इसके 8 क्वेश्चन 1 बाय 1 डिस्कस कर चुके हैं। आप चाहें तो चैनल पे जाके प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। तो इस क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है, write the equations of reaction for preparation of phenol from cumene. हमें बनाना है phenol किससे, cumene से। तो सबसे पहले आपको यही पता होना चाहिए कि cumene होता क्या है। cumene क्या होता है कि जैसे हम यहाँ पे ये बेंजीन बनाते हैं, इस पे एक एल्काइल ग्रुप लगाएंगे कि इसके साथ दो सी एच थ्री हो, एक एच हो। इसको हम क्या बोलते हैं, cumene बोलते हैं। एक तो हम इसको cumene बोल सकते हैं, एक क्या बोल सकते हैं, देखो 1 2 3, तीन कार्बन्स के लिए हम क्या यूज करते हैं, प्रोप, और एक कार्बन दो कार्बन से अटैच है तो इसको हम क्या बोलेंगे, आइसो प्रोपाइल बेंजीन। ठीक है, इसके दो नाम होते हैं। तो इसमें फर्स्ट स्टेप अपना क्या होता है, इसमें होता है एडिशन ऑफ ऑक्सीजन, जिसको हम क्या बोलते हैं, एरियल ऑक्सीडेशन बोलते हैं। इसका मैकेनिज्म हम देखेंगे वन बाय वन। तो इसमें क्या होता है कि जैसे ये दो ऑक्सीजन होते हैं यहाँ पे आके ऐड हो जाती हैं, three C H three O O H, ठीक है, ऐसे इसमें ऑक्सीजन का एडिशन हो जाता है। उसके बाद हम जब इसमें डाइल्यूट H two S O four डालते हैं तो वहाँ से जब टेम्परेचर लेते हैं हम 323 से लेके 380 केल्विन के अप्रोक्स, तो उस टाइम पे हमें क्या मिल जाती है, एक तो phenol और इसके साथ में ही हमें क्या मिल जाता है, acetone, C H three C double bond O C H three. या तो हम इसको एसीटोन बोले, या तो 1 2 3, 3 कार्बन्स के लिए प्रोप, और फंक्शनल ग्रुप कौन सा है, कीटोन, तो प्रोपेनोन। ठीक है, हम ऐसे इसकी नेमिंग दे सकते हैं। तो ये तो बात ही इतनी कि इसकी इक्वेशन हम कैसे लिखेंगे। अब हम देखेंगे कि इसका मैकेनिज्म, कि इसमें ये सब होता कैसे है। बिना मैकेनिज्म के ये बात क्लियर नहीं होगी। तो देखो हमने ये तो लेना ही पड़ेगा, ये लिया हमने अपना cumene, C H three C H three, यहाँ से एच, ठीक है। इसमें हमने डालना है क्या, ओ टू, ओ टू ही डाला है। तो इसमें क्या होगा है ना, दो टाइप के क्लीवेज होते हैं। एक तो क्या, होमोलाइटिक। होमोलाइटिक में क्या होता है कि मान लिया मैंने ये बॉन्ड लिया है, इसको मैंने तोड़ना है होमोलाइटिकली, तो ये होगा कि इस बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन हैं, तो होमोलाइटिकली क्लीवेज होगा, तो एक इलेक्ट्रॉन इसके पास आएगा, एक इलेक्ट्रॉन इसके पास आएगा, जिसको हम रेडिकल भी बोलते हैं। ठीक है, ये तो किसकी बात हुई, होमोलाइटिकल क्लीवेज की। और जब हम हेट्रोलाइटिक क्लीवेज की बात करते हैं, हेट्रोलाइटिक क्लीवेज, उस टाइम पे क्या होता है, कंप्लीट ट्रांसफर। जैसे हमने लिख दिया कि जिस पे यहाँ से यहीं से तोड़े तो मान लिया हमने लिख लिया ओ एच, तो मान लिया यहाँ पे इस साइड आएगा क्योंकि ओ ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो ओ नेगेटिव एच पॉजिटिव, इसमें तो हुआ कंप्लीट ट्रांसफर, तो हेट्रोलाइटिक और ये होमोलाइटिक। तो होता क्या है यहाँ पे, होता है होमोलाइटिक क्लीवेज। जैसे हमने इस बॉन्ड का तो किया होमोलाइटिकली क्लीवेज, तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा ओ, ये एक बॉन्ड तो ऐसे एक बॉन्ड का होमोलाइटिकली क्लीवेज हुआ तो एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे, जिसको हम क्या भी बोल सकते हैं, रेडिकल भी बोल सकते हैं, ठीक है। ऐसे ही ये जो H है इसका भी हो जाता है होमोलाइटिकली क्लीवेज। तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा, इसकी बात करेंगे तो सी इस पे है एक रेडिकल और सी एच थ्री और सी एच थ्री, ठीक है, और एक एच रेडिकल। तो इसमें क्या होगा कि जो ये ओ पे दो रेडिकल बने हैं, एक ओ का जो रेडिकल है वो तो एच के साथ कंबाइन हो जाएगा, ठीक है, एक ये जो ओ का रेडिकल है ये अपना इस सी के साथ कंबाइन हो जाएगा। तो जब हम इसको कंबाइन होके लिखेंगे तो क्या मिलेगा हमें, जैसे अपना सी, ये सी एच थ्री, इन पे तो कोई इफेक्ट नहीं होगा, इस सी वाला जो रेडिकल है ये ऑक्सीजन वाले रेडिकल से कंबाइन हुआ तो यहाँ पे हो गया ओ, ये ओ नेक्स्ट ओ से जुड़ा है और ये ओ आगे एच से जुड़ा है, जैसे यहाँ पे हमने देखा था। देखो ये सिंपली यही हमें मिल गया। ये तो था इतने तक का मैकेनिज्म। क्या हुआ इसमें, सिंपली होमोलाइटिकली क्लीवेज हुआ है कि एक इलेक्ट्रॉन इसके पास जाएगा, एक इसके पास जाएगा और एडिशन ऑफ ऑक्सीजन हो जाएगा। इसको हम क्या बोलते हैं, ये इतना अपना था cumene, तो cumene हाइड्रोजन होने की वजह से हाइड्रो, और जब भी दो ऑक्सीजन होती है उसको हम क्या बोलते हैं, पर ऑक्साइड, हाइड्रो परऑक्साइड, ठीक है। ये तो थी इतनी बात। अब नेक्स्ट स्टेप में हमने डाला है एसिड। एसिड का एक ही काम होता है, क्या, H प्लस देते हैं, तो वो H प्लस यहाँ पे आके इसको प्रोटोनेट करेगा। तो यहाँ पे दो H हो गए, एक H पहले से था, एक H आया और यहाँ पे आया पॉजिटिव साइन, ठीक है। तो यहाँ से इस पॉजिटिव को न्यूट्रलाइज करने के लिए ये बॉन्ड ऐसे क्लीवेज, ये ओ एच टू है जो यहाँ से ये लीव कर जाएगा। जैसे ही ये लीविंग ग्रुप यहाँ से लीव करेगा तो इस पे तो अपना कोई इफेक्ट नहीं हुआ, अपना आया ओ पे पॉजिटिव। अब देखो ओ पे पॉजिटिव आएगा अपना, तो ओ पे पॉजिटिव साइन है वो स्टेबल ही नहीं होता, क्योंकि ना तो इसकी वैलेंसी सेटिस्फाइड है, तो इसके लिए क्या होता है यहाँ पे माइग्रेशन होगा। माइग्रेशन कैसे, दो पॉसिबिलिटीज हैं, या तो ये वाला ग्रुप माइग्रेट हो जाए या तो ये वाला। जब भी माइग्रेटरी एप्टीट्यूड की बात आती है तो फिनाइल का माइग्रेटरी एप्टीट्यूड एल्काइल के बजाय ज़्यादा होता है। तो क्या होगा, ये बेंजीन माइग्रेट होकर इसके साथ लग जाएगी और यहाँ पे आ जाएगा अपना पॉजिटिव साइन। कैसे, सी सी एच थ्री थ्री, यहाँ पे पॉजिटिव साइन आया और जो ये फिनाइल रिंग है अपनी माइग्रेट होके इसके साथ लग जाएगी, ठीक है, इतनी बात ही है। अब क्या होगा नेक्स्ट स्टेप में, इस पे, इस पॉजिटिव साइन पे यहाँ पे अपने एच टू ओ के मॉलिक्यूल तो है ही, वो अटैक करेगा। तो जब इस पे ये अटैक हुआ तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम, सी एच थ्री सी, इन पे तो कोई चेंज नहीं आया, ना ही इस पे कोई चेंज आया।
ठीक है, तो यहाँ पे कंबाइन हो जाएगा ओ एच एच और साथ में पॉजिटिव साइन। इस पॉजिटिव को न्यूट्रलाइज करने के लिए यहाँ से चला जाएगा एच प्लस, वो एच प्लस को ये ले लेगा। जैसे ही इस एच प्लस को ये लेगा, यहाँ पे तो अपना सिंपल ओ एच बचा और यहाँ पे आएगा ओ, इसने एच लिया है और साथ में पॉजिटिव साइन और साथ में ये benzene ring H T. Next step में क्या होगा कि ये पॉजिटिव चार्ज है, इसको हमने करना है न्यूट्रलाइज, तो क्या होगा, ये बॉन्ड ऐसे ब्रेक हो जाएगा, तो इस पे आएगा पॉजिटिव चार्ज, इस पॉजिटिव को ये पीछे से लोन पेयर अपने इलेक्ट्रॉन्स दे देंगे। तो क्या होगा, देखो ये तो अलग हो गया, ये वाली जो स्पीशीज है ये तो हमें क्या मिली, phenol, साथ में क्या मिला, इस ऑक्सीजन ने यहाँ पे अपने लोन पेयर दिए हैं तो सी डबल बॉन्ड और साथ में जो ये एल्काइल ग्रुप है एडिटिव, तो ये क्या होता है अपना सिंपली एसीटोन। तो यहाँ पे जो ये अपनी रिएक्शन है वो कंप्लीट होती है। ऐसे ही हम phenol से cumene बना सकते हैं। होप आपको ये टॉपिक समझ आया होगा। कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। Thanks for watching my video.